जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आप सब लोग का स्वागत है फिर से एक बार EDU TERIA का हम सब लोग बहुविकल्पिक कर रहे थे। ये जो है पाँच हज़ार प्लस question का ये सेट है, जो कि आज जो होगा बाईसवां सेट होगा, सेट नंबर बाईस होगा। और हम सब लोग इसको प्रत्येक question, इसमें पचास question का ये सेट है, पचास question हम सब लोग देखेंगे डिटेल से। और आप सब लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब कीजिए। ये जो है सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण है, जैसे कि हो गया BPSC हो गया, upsc हो गया, बिहार ssc हो गया, बिहार टीचर हो गया, जो BPSC जो टीचर लेती है, ये सब में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और कोई भी BPSC का टीचर में कोई भी क्लास हो, चाहे वन टू फाइव हो गया, सिक्स टू एट हो गया, नाइन टेन हो गया, अलेवन ट्वेल्व हो गया, सभी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस सभी में चालीस नंबर कॉमन रहता है, चालीस नंबर में ये काफ़ी ही एग्जाम में आने वाला है ये सवाल रहता है इससे। तो आप सब लोग इस, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखने का प्रयास करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम सब लोग। आज का फर्स्ट question है, देखिए पहला है कि फर्स्ट question है कि इनमें से किसे एस्थेनोस्फीयर के नाम से जाना जाता है। तो एस्थेनोस्फीयर के नाम से इसमें से किसे जाना जाता है? तो एस्थेनोस्फीयर के नाम से इसमें जाना जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, देखिए पहला नंबर का है कोर का ऊपरी भाग, सेकंड है मेंटल का ऊपरी निचला भाग, सी नंबर में मेंटल के ऊपरी भाग और डी नंबर में है क्रस्ट का ऊपरी भाग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मेंटल का ऊपरी भाग। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मेंटल का ऊपरी भाग, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब जो नेक्स्ट है, ट्रांसि-, ट्रांस, ट्रांजिस्टर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? ट्रांजिस्टर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो सही इसका जो ऑप्शन है प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, बताइए किस पीढ़ी का है ये? तो ट्रांजि-, ट्रांजिस्टर जो है वो द्वितीय पीढ़ी का है, ट्रांजिस्टर द्वितीय पीढ़ी का है। नेक्स्ट है तिलैया बांध किस नदी पर था? तो ये सब तो आप सब लोग जानते ही होंगे, तिलैया बांध जो है बराकर नदी पर है। नेक्स्ट question है, चौथा नंबर question है, निम्नलिखित में से कौन सी झील दो भारतीय राज्यों के साथ सीमा साझा करती है? निम्नलिखित में से कौन सी झील दो भारतीयों के साथ सीमा साझा करती है? दो भारतीय राज्यों के साथ सीमा साझा करती है। निम्नलिखित में से कौन सा झील है जो कि दो भारतीय राज्यों के साथ सीमा साझा करती है? तो इसका सही आंसर देखिए इसमें जो ऑप्शन होगा, ऑप्शन ए में लोनार झील, चिल्का झील, कोलेरू झील, पुलिकट झील। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुलिकट झील। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा पुलिकट झील। नेक्स्ट question है, पीर पंजाल, देखिए क्या है, पीर पंजाल श्रेणी स्थित है। पाँच नंबर का question है, पीर पंजाल श्रेणी स्थित है। तो पीर पंजाल श्रेणी कहाँ स्थित है? तो देखिए इसका ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और ऑप्शन डी में है सिक्किम। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पीर पंजाल किस श्रेणी में स्थित है? तो पीर पंजाल है जम्मू कश्मीर श्रेणी में। इसका सही आंसर हो जाएगा ए, पाँच का सही आंसर हो जाएगा ए, जम्मू कश्मीर श्रेणी में पीर पंजाल स्थित है। नीचे दिया गया दिए गए विकल्पों में से कौन सा कौन सा देश भूभाग अवस्थित नहीं, देश नहीं है, मतलब लैंडलॉक कंट्री कौन नहीं है? तो इसमें देखिए लैंडलॉक कंट्री इसमें से कौन नहीं है, तो इसका ऑप्शन है ए नंबर में सर्बिया, बी नंबर में माल्डोवा, सी रवांडा और डी ब्राज़ील। बताइए भूभाग अवस्थित देश कौन सा नहीं है इसमें? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ब्राज़ील। ब्राज़ील जो है ये लैंडलॉक कंट्री नहीं है। और ये सब जो देख रहे हैं सर्बिया, माल्डोवा, रवांडा, ये सब लैंडलॉक कंट्री है। तो आगे का जो question है नीचे है, चीन के साथ कितने भारतीय राज्य सीमा बनाते हैं? चीन के साथ कितने भारतीय राज्य सीमा बनाते हैं? तो चीन के साथ ये तो आप सब लोग जानते होंगे, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, पांच राज्य सीमा बनाते हैं। आठ नंबर का question है, पुनासा जलप्रपात किस राज्य में है? तो पुनासा जलप्रपात ये जो है इसका सही आंसर हो जाएगा Madhya Pradesh, option number D हो जाएगा। आठ नंबर का पुनासा जलप्रपात मध्य प्रदेश में है, पुनासा जलप्रपात मध्य प्रदेश में है। आगे का question है नौ नंबर का, उपभोक्ता की बचत का सिद्धांत निम्न में से किसने दिया था? तो उपभोक्ता की बचत का सिद्धांत निम्न में से किसने दिया था? तो उप इसका सही आंसर हो जाएगा रॉडन ने। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, रॉडन ने। ये याद रखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट question है, रॉडन ने। नेक्स्ट है दस नंबर का, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस समिति के सिफारिश पर की गई थी? तो ये तो आप सब लोग जानते ही होंगे, क्षेत्रीय, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्षेत्रीय ग्रामीण क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर की गई थी? तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना जो होगा इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा भंडारी समिति। ये याद रखिए, भंडारी समिति हुआ था। अब देखिए नेक्स्ट question ग्यारह नंबर का question है कि बाल गंगाधर तिलक किस अखबार के संपादक थे? तो इसका ऑप्शन है ए नंबर में Kesari, B Pratap, C Bengali, D Indian Mirror. बताइए इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा केसरी। बाल गंगाधर तिलक जो जी थे वो केसरी के संपादक थे, केसरी अखबार था उसी के संपादक थे बाल गंगाधर तिलक। बारह नंबर का question है, तत्वबोधिनी सभा संस्था के संस्थापक कौन थे? तो तत्वबोधिनी सभा संस्था के संस्थापक कौन थे?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा तत्वबोधिनी सभा के, इसका देवेंद्रनाथ ठाकुर थे, इसका सही आंसर सी हो जाएगा, देवेंद्रनाथ ठाकुर। तत्वबोधिनी सभा के संस्था के संस्थापक थे देवेंद्रनाथ ठाकुर। तेरह नंबर का question है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में सदस्यों हेतु खादी वस्त्र अनिवार्य कर दिया गया? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट question है तेरह नंबर का। तो इसका इसका देखिए, कांग्रेस के किस अधिवेशन में सदस्यों हेतु खादी वस्त्रों अनिवार्य कर दिया गया था? तो ऑप्शन नंबर ए में है कानपुर, बी नंबर में है कलकत्ता, सी नंबर में गुवाहाटी, डी नंबर में दिल्ली। बताइए किसमें, किस अधिवेशन में खादी वस्त्र पहनना अनिवार्य हो गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गुवाहाटी। कहाँ हो जाएगा? गुवाहाटी में, सी नंबर में। कांग्रेस के गुवाहाटी अधिवेशन में खादी वस्त्र अनिवार्य कर दिया गया था। अब देखिए नेक्स्ट question चौदह नंबर का है कि भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन विधेयक कब लाया गया? तो ऑप्शन नंबर ए में है 1950 में लाया गया, उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ सत्तावन में। बताइए कब लाया गया? तो भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन विधेयक जो लाया गया ये लाया गया उन्नीस सौ इक्यावन में। कब लाया गया? उन्नीस सौ इक्यावन में लाया गया। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब जो है देखिए नेक्स्ट question है इंडियन वार। देखिए इंडियन वार इंडिपेंडेंस अठारह सौ सत्तावन के लेखक कौन है? Indian war, Indian war of independence अठारह सौ सत्तावन के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C B D Savarkar ji थे। बी डी सावरकर जी थे option number C Indian war of independence अठारह सौ सत्तावन के लेखक कौन है? देखिए इसमें जो है ईडी टेरा का ये इसमें काफ़ी सिलेक्टेड question और अच्छा अच्छा question दिया गया है जो कि सभी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए आप सब लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। देखिए इंडियन वार हो गया, पंद्रह नंबर question हो गया। अब जो होगा सोलह नंबर का question है, सैंधव सभ्यता के प्रमुख स्थल बनवाली किस राज्य में स्थित है? सैंधव सभ्यता के प्रमुख स्थल बनवाली जो है वो कहाँ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हरियाणा, ऑप्शन नंबर बी। सैंधव सभ्यता के प्रमुख स्थल बनवाली किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर हरियाणा हो जाएगा। सत्रह नंबर में है आग का आविष्कार किस काल में किया गया था? तो आग का आविष्कार, आग का आविष्कार पूरा पाषाण काल में, मध्य पाषाण, नव पाषाण आदि ऐतिहासिक काल। पता है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आग का आविष्कार कब हुआ था आप सब लोग बताइए। तो आग का आविष्कार जो हो गया था ये पूरा पाषाण काल में हुआ था। सत्रह का ऑप्शन ए हो जाएगा, सत्रह का ए आग का पूरा पाषाण काल में हुआ था।
अठारह नंबर का question है, निम्नलिखित औद्योगिक कस्बों में कौन छोटा नागपुर पठार पर स्थित है? तो छोटा नागपुर पठार पर कौन स्थित है? इसका सही आंसर, इसका जो ऑप्शन है, ऑप्शन ए में भिलाई है, ऑप्शन बी में रांची, ऑप्शन सी में आसनसोल, ऑप्शन डी में दुर्गापुर। बताइए औद्योगिक कस्बों में कौन छोटा नागपुर पठार पर स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रांची जो है छोटा नागपुर पठार पर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी रांची छोटा नागपुर पठार पर स्थित है। अब देखिए उन्नीस नंबर का question क्या कहता है, भारत में भारत में सोने के सिक्के सर्वप्रथम किसके द्वारा जारी किया गया था? तो भारत में सोने के सिक्के सर्वप्रथम, और इसका सही आंसर हो जाएगा, ये तो बहुत इजी है, हिंद यूनानी ने लाया था, सोने के सिक्के जारी किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए question नंबर बीस में क्या कहता है, भारतीय राष्ट्रीय ग्रामीण राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन किस पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था? ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन किस पंचवर्षीय योजना के तहत शुरू किया गया था? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा, इसका सही आंसर जो हो जाएगा दसवीं पंचवर्षीय योजना। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, दसवीं पंचवर्षीय योजना के तहत जो है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन स्टार्ट हुआ था। ये बहुत इंपॉर्टेंट question है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। और इक्कीस नंबर का question है, भारत में खाद्य प्रबंधन का निम्न में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? खाद्य प्रबंधन का निम्न में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? तो देखिए इसका ऑप्शन है खाद्यान्नों का निर्यात, खाद्यान्नों का वितरण, खाद्यान्नों का खरीदार खरीद और खाद्यान्नों का रख रखाव। बताइए इसमें से खाद्य प्रबंधन का निम्न में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? तो इसका सही आंसर होना चाहिए, इसका सही आंसर होगा देखिए खाद्यान्नों का निर्यात, ये तो खाद्य प्रबंधन का नहीं होगा, इसका सही आंसर यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इक्कीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए खाद्यान्नों का वितरण, ये तो खाद्य प्रबंधन का है ही, खाद्यान्नों का खरीद ये तो है ही, खाद्यान्नों का रख रखाव ये तो है ही। पूछता है कि खा खाद्य प्रबंधन का निम्न में से कौन सा उद्देश्य नहीं है, तो खाद्यान्नों का निर्यात इसका कोई उद्देश्य नहीं है। आगे है ऑप्शन, ये question नंबर बाईस का कहता है कि ब्रह्म ब्रह्मसूत्र पुस्तक निम्नलिखित में से किस किस संप्रदाय से संबंधित है? ब्रह्मसूत्र पुस्तक निम्नलिखित में से किस संप्रदाय से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर, ये question नंबर बाईस का जो आंसर हो जाएगा, देखिए इसका ऑप्शन है वारकरी, परमार्थ, राम भक्त और श्री वैष्णव। तो इसका बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा श्री वैष्णव जो है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। ब्रह्मसूत्र पुस्तक के लेखक जो थे श्री वैष्णव जी थे। अब देखिए तेईस नंबर का question कहता है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसके द्वारा सेना को नगद वेतन देने एवं अस्थायी सेना का नींव रखा गया? सेना को नगद वेतन देने और अस्थायी सेना का नींव रखा गया। तेईस नंबर का question है। इसका ऑप्शन है मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक। बताइए आंसर टाइप कीजिए क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी ने नगद वेतन देना स्टार्ट किया। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चौबीस नंबर का है question, कैबिनेट मिशन के प्रस्ताव पर गठित अंतरिम मंत्रिमंडल में उद्योग तथा आपूर्ति मंत्री कौन थे? उद्योग तथा आपूर्ति मंत्री कौन थे बताइए कैबिनेट मिशन में। ये तो बहुत इजी question हो जाएगा। जॉन मथाई थे। कौन थे? Option number B John Mathai. पच्चीस नंबर का question है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग कर दिया गया? कहता है किस अधिनियम के द्वारा गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग कर दिया गया? तो बताइए प्रशासनिक कार्यों को अलग किस अधिनियम के द्वारा किया गया? तो इसका सही आंसर है अठारह सौ तिरपन। अठारह सौ तिरपन के अधिनियम के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। अठारह सौ तिरपन के चार्टर अधिनियम के द्वारा जो है गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग कर दिया गया था। नेक्स्ट question है छब्बीस नंबर। नेक्स्ट question छब्बीस नंबर में देखिए क्या कहता है। छब्बीस नंबर में कहता है निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। कौन बताइए सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए में दिया है पंचायत भाग नौ में है, संघ राज्य क्षेत्र भाग आठ में है, संघ एवं राज्यों के अधीन सेवाएं भाग तेरह में है, आपात उपबंध भाग अठारह में। बताइए कौन इसमें सुमेलित नहीं है? इसमें जो सुमेलित नहीं है संघ एवं राज्यों के बीच अधीन सेवाएं भाग तेरह में, ये गलत है। इसका सही आंसर यही हो जाएगा। संघ एवं राज्यों के अधीन सेवाएं भाग तेरह में नहीं है। इसके बाद पंचायत भाग नौ में है ही, संघ राज्य क्षेत्र भाग आठ में है ही, आयात उपबंध भाग अठारह में है ही। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सत्ताईस नंबर का question है, भारतीय संविधान के प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का आदर्श किस देश के संविधान से लिया गया? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, बार बार ये पूछा जाने वाला question है। सत्ताईस नंबर का जो question है बार बार पूछता है। तो भारत संविधान के प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का आदर्श किस देश के संविधान से लिया गया है? तो सत्ताईस नंबर का आंसर हो जाएगा फ्रांस से लिया गया है। ऑप्शन नंबर डी फ्रांस से लिया गया। कहाँ से लिया गया है? फ्रांस से लिया गया है। भारत संविधान के प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व। अट्ठाईस नंबर का question कहता है लोक नियंत्रण के विषय में, सॉरी, लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो बताइए अवसर की क्षमता संविधान के किस वर्णित में है? अनुच्छेद सोलह में है। ये तो बहुत ईजी हो गया, अनुच्छेद सोलह में है।
अट्ठाईस नंबर हो गया, अब उनतीस नंबर को देख लेते हैं। संविधान के किस संशोधन के द्वारा निर्धारित किया गया कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद एवं उसके प्रमुख प्रधानमंत्री की सलाह के अनुसार कार्य करेगा? संविधान के किस संशोधन के द्वारा निर्धारित किया गया कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद एवं उसके प्रमुख प्रधानमंत्री की सलाह के अनुसार कार्य करेगा? बताइए। ये जो है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जो हुआ था उसी के द्वारा किया गया कि राष्ट्रपति जो है मंत्रिपरिषद एवं उसके प्रमुख प्रधानमंत्री की सलाह के अनुसार ही करेगा, जो कि बयालीसवां संविधान संशोधन को लघु संविधान भी बोलते हैं। तीस नंबर का question है, गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय जल जीव कब घोषित किया गया? ये देखिए बार बार पूछता है, गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय जल जीव कब घोषित किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2009 में किया गया। कब किया गया? 2009 में। इसका आंसर बी हो जाएगा। अब देखिए वरीयता अनुक्रम में निम्न में से पहले कौन आते हैं? देखिए वरीयता अनुक्रम में इसमें कौन आएगा पहला नंबर पर? देखिए लोकसभा अध्यक्ष, उप प्रधानमंत्री, भारत के मुख्य न्यायाधीश, राज्य के राज्यपाल एवं राज्य के राज्यपाल अपने राज्य में। बताइए वरीयता क्रम में सबसे पहले नंबर पर कौन आएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। वरीयता क्रम अनुक्रम में निम्नलिखित में से पहले कौन आते हैं? तो देखिए इस सब में इसका जो सही आंसर हो जाएगा राज्यों के राज्यपाल अपने राज्य में सबसे पहले नंबर पर आते हैं। राज्यों के राज्यपाल जो अपने राज्य में सबसे पहले नंबर पर राज्यपाल आते हैं, उसके बाद मंत्री अथी मुख्यमंत्री आते हैं। इसी तरह से इसका वरीयता रहता है। तो इस तरह से हम सब लोग देख लिए। इकतीस का हो जाएगा डी। आगे देखते हैं बत्तीस का क्या होगा। बत्तीस में क्या कहता है, प्रथम योजना आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे? प्रथम योजना आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुलजारी लाल नंदा थे। कौन थे? गुलजारी लाल नंदा। गुलजारी गुलजारी लाल नंदा जी थे, जो कि प्रथम योजना आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे? गुलजारी लाल नंदा। इसका सही आंसर हो जाएगा बत्तीस का हो जाएगा बी। तैंतीस का हो जाएगा कृषि भूमि को छोड़कर अन्य संपत्ति पर संपदा शुल्क किस सूची में के अंतर्गत आता है? कृषि भूमि को छोड़कर अन्य संपत्ति पर संपदा शुल्क किस सूची में आता है? तैंतीस नंबर का आंसर हो जाएगा संघ सूची में आता है। किसमें आता है? संघ सूची में आता है। कृषि भूमि को छोड़कर, देखिए यहाँ लिखा हुआ है कृषि भूमि को छोड़कर अन्य संपत्ति पर संपदा शुल्क किस सूची में आता है? तो संघ सूची में आता है। तैंतीस का हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। चौंतीस नंबर में देखते हैं निम्नलिखित में से कौन पॉलीसेकेराइड के उदाहरण है। अब यहाँ से आ गया साइंस का। देखिए इसमें साइंस भी है और हिस्ट्री भी है, ज्योग्राफी भी है, पॉलिटी भी है। तो ये चारों सब्जेक्ट इसमें कवर किया गया। तो ये काफ़ी ये अच्छा बुक है, आप सब लोग लेके इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा है question के लिए। देखिए ये जो ये तैंतीस नंबर हो गया, तैंतीस का क्या ऑप्शन होगा? ऑप्शन ए नंबर संघ सूची आएगा। अब देखिए चौंतीस नंबर में निम्नलिखित में से कौन पॉलीसेकेराइड के उदाहरण है? तो पॉलीसेकेराइड के जो उदाहरण है इसमें से, इसमें देखिए ग्लूकोज, फ्रक्टोज, माल्टोज, काइटिन, बताइए। तो पॉलीसेकेराइड जो होता है ये डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, काइटिन जो है पॉलीसेकेराइड का उदाहरण है। पैंतीस नंबर में कहता है निम्नलिखित में से किस विटामिन का संश्लेषण हमारे शरीर में होता है? तो बताइए vitamin K, vitamin B, vitamin E, vitamin C, बताइए चारों में कौन होगा? विटामिन का संश्लेषण हमारे शरीर में होता है किस विटामिन का? तो हमारे शरीर में जो होता है विटामिन के का संश्लेषण होता है। पैंतीस नंबर का ए नंबर हो जाएगा ऑप्शन, पैंतीस का कितना हो जाएगा ए। अब देखिए छत्तीस नंबर में कहता है निमोनिया बीमारी से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो निमोनिया बीमारी से बताइए कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, फेफड़ा। डी में फेफड़ा दिया हुआ है, निमोनिया बीमारी फेफड़ा से होता है। अब देखिए नेक्स्ट है सैंतीस नंबर में हृदय संबंधी असामान्यताओं का पता लगाने के लिए, हृदय संबंधी असामान्यताओं का पता लगाने के लिए निम्न में से कौन सा यंत्र प्रयोग में लाया जाता है? तो सैंतीस नंबर का आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। हृदय संबंधी असामा-, असामान्यताओं का पता लगाने के लिए इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी का यूज होता है। अब देखिए अड़तीस नंबर में क्या कहता है, अड़तीस नंबर में देखिए क्या है, अड़तीस नंबर में कहता है सूची वन से सूची दो को मिलाइए। तो देखिए अब क्या इसमें आविष्कार है और आविष्कारक को दिया गया। तो विटामिन का आविष्कार किसने किया था बताइए, आप सब लोग बताइए विटामिन का आविष्कार किसने किया था? तो विटामिन का आविष्कार किया था फंक महोदय ने, तो ये ऑप्शन दो में है। और उसके बाद विटामिन बी का आविष्कार किसने किया था? विटामिन बी का आविष्कार किसने किया था? तो हो जाएगा विटामिन बी मैकू मैकुलन किए थे, विटामिन बी मैकुलन किए थे। और विटामिन सी का आविष्कार किसने किया था? तो विटामिन सी का आविष्कार किए थे ये तो हॉल हॉल विटामिन सी का आविष्कार किए थे होलकट, होलकट ही विटामिन सी का आविष्कार किए थे। और विटामिन डी का आविष्कार हॉपकिंस किए थे। तो देखिए इसका सही आंसर एक का हो जाएगा दो, बी का एक, ये हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। एक का दो, बी का एक, तीन का तीन, चार का चार। विटामिन सी का आविष्कार क्या था होलकट, और विटामिन डी का आविष्कार क्या थे क्या था हॉपकिंस। अब देखिए उनचालीस नंबर question है, निम्नलिखित में से कौन सा अंटार्कटिका में भारत का अस्थायी और उसके द्वारा परिसंचालन अनुसंधान स्टेशन है? बताइए अंटार्कटिका में जो स्टेशन है भारत के द्वारा अस्थायी और उसके द्वारा परिचालित अनुसंधान स्टेशन कौन है? ये तो सब जानते हैं, भारत और मैत्री, दो अनुसंधान है वहाँ, भारत और मैत्री है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट चालीस नंबर question है, चालीस, ज्वार पैदा करने वाले, ज्वार पैदा करने वाला बल निम्नलिखित में से किन दो बलों के बीच का अंतर है? ज्वार पैदा करने वाला बल निम्नलिखित में से किन दो बलों के बीच का अंतर है? तो चालीस नंबर में जो होगा ये देखिए गुरुत्वाकर्षण खिंचाव तथा केंद्र त्यागी बल है। इसका सही आंसर हो जाएगा गुरुत्वाकर्षण खिंचाव तथा केंद्र त्यागी बल है। इकतालीस नंबर का question है, निम्नलिखित में से किस पर्याविद को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? तो इकतालीस नंबर में जल पुरुष के नाम से राजेंद्र सिंह को जाना जाता है। किसको? राजेंद्र सिंह को जाना जाता है, जल पुरुष राजेंद्र सिंह, इसको याद रखिए। अब देखिए नौ question मात्र बचा है। अंगूर निम्नलिखित में से किस कौन सा अम्ल पाया जाता है? अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ये तो बहुत इजी question हो गया, साइट्रिक अम्ल पाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। ग्रेफाइट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो ऑप्शन नंबर ए में है यह विद्युत का सुचालक होता है, इसका आपेक्षिक घनत्व 2.2 होता है, इसे काला सीसा भी कहा जाता है, इसमें कार्बन एस एस पी थ्री प्रसंस्कृत रहता है। बताइए ग्रेफाइट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसमें देखिए ग्रेफाइट जो होता है एस पी थ्री नहीं होता है, यही गलत है। तैंतालीस का जो डी होगा आंसर एस पी थ्री इसमें नहीं होता है ग्रेफाइट में। और इसमें यह विद्युत का सुचालक होता है, ये तो ठीक है, इसके आपेक्षिक घनत्व टू पॉइंट टू होता है, इससे काला सीसा भी कहा जाता है ग्रेफाइट को। चौवालीस में है एल्किन श्रेणी का पहला सदस्य कौन है? बताइए एल्किन श्रेणी का पहला सदस्य कौन है? तो एल्किन श्रेणी का पहला सदस्य है two C two H four, ठीक है। अब देखिए पैंतालीस नंबर में केवल कार्बन और हाइड्रोजन वाले कार्बन यौगिक निम्नलिखित में से क्या कहलाते हैं? केवल कार्बन और हाइड्रोजन वाले कार्बनिक यौगिक निम्नलिखित में से क्या कहलाते हैं? तो वो हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। ये बहुत इजी question है, हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। अब देखिए छियालीस नंबर में कहता है अवरक्त विकिरण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इसका देखिए ऑप्शन में है ए नंबर में इसकी खोज हार्सेल नामक वैज्ञानिक ने किया था, यह एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, इसका उपयोग कोहरे में फोटोग्राफी करने में किया जाता है, सभी सत्य है। बताइए इसमें छियालीस नंबर का क्या हो जाएगा आंसर? तो छियालीस नंबर का इसका आंसर डी हो जाएगा, इसमें सभी सत्य है। इसकी खोज हर्शेल नामक वैज्ञानिक ने किया था अवरक्त विकिरण का। यह एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, इसका उपयोग कोहरे में फोटोग्राफी करने में किया जाता है। सैंतालीस नंबर में देखिए निम्नलिखित में से किसकी विशिष्ट ऊष्मा सर्वाधिक है? तो ऑप्शन नंबर ए में है केरोसिन का, तेल का, लोहा का, सी में है पारा, डी में है लेड। बताइए किसकी विशिष्ट ऊष्मा सर्वाधिक होती है? तो लोहा का विशिष्ट ऊष्मा सर्वाधिक होता है, ऑप्शन नंबर बी में, इस सब में लोहा का विशिष्ट ऊष्मा सर्वाधिक होता है। अड़तालीस नंबर में देखते हैं अशुद्धि मिलाने पर किसी द्रव के क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो अशुद्धि मिलाने पर किसी द्रव के क्वथनांक जो है ना बढ़ जाता है। अशुद्धि जब मिलाएंगे तो किसी द्रव का क्वथनांक बढ़ जाएगा।
नेक्स्ट question देखिए, अड़तालीस का हो गया ए नंबर। अब देखिए उनचास में क्या कहता है, सूक्ष्म सेल में विद्युत अपघटय के रूप में उपयोग किया जाता है। सूक्ष्म सेल में विद्युत अपघटय के रूप में क्या उपयोग किया जाता है सूक्ष्म सेल में, ये question बार बार पूछता है। तो सूक्ष्म सेल में विद्युत अपघटय के रूप में नौसादर का प्रयोग होता है। नौसादर जो है ऑप्शन नंबर सी में है, नौसादर का प्रयोग होता है। सूक्ष्म सेल में विद्युत अपघटय के रूप में नौसादर का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए पचास नंबर question कहता है मिलान कीजिए। देखिए इसमें कहता है उपकरण और आविष्कारक। देखिए विद्युत बैटरी, विद्युत बैटरी का आविष्कारक कौन थे? तो माइकल फेराडे थे। सॉरी, विद्युत बैटरी का आविष्कारक थे अलेक्जेंडर वोल्टा और डायनेमो का आविष्कारक थे माइकल फेराडे और ग्रामोफोन का आविष्कारक थे थॉमस अल्वा एडिसन और सेफ्टी लैंप के आविष्कारक थे हेम्पी ड्रेवी। तो इसका सब सामने सामने है, विद्युत battery Alexander Volta, dynamo Faraday, gramophone Thomas Alva Edison और सेफ्टी लैंप एम्प्री डेवी। तो पचास का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए ये पूरा question का जो पचास question का जो सेट था वो खत्म हो चुका है। आप सब लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और इसमें जो कुछ स्मरणीय स्मरणीय तथ्य है उसके बारे में हम सब लोग देख लेते हैं क्या क्या इसमें दिया हुआ है। यही, ये भी बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए मुगल साम्राज्य, मुगल साम्राज्य का एकमात्र शासक जिसका राज्याभिषेक दो बार हुआ, तो ये बार बार पूछता है, औरंगजेब का दो बार हुआ था। औरंगजेब ने अपना दूसरा राज्याभिषेक कब किया था? सोलह सौ उनसठ में किया था। औरंगजेब को ही जिंदा पीर कहा जाता है, औरंगजेब को ही जिंदा पीर कहा जाता है। उसके बाद देखिए इसने सिख के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर की हत्या किया था। गुरु तेग बहादुर का हत्या किसने किया था? औरंगजेब ने किया था। और वे कम्मे गुरु थे? वो नौवें गुरु थे। अब देखिए इसने सोलह सौ छियासठ में शिवाजी को कैद कर जयपुर भवन में रखा था। पूछता है शिवाजी को कैद कब किया था? सोलह सौ छियासठ में कहाँ रखा था? जयपुर भवन में रखा था। औरंगजेब ने पुनः सोलह सौ उनासी में जजिया कर को लगाया। औरंगजेब ने सोलह सौ उनासी में जजिया कर को लगाया था। इसके बाद है इसने प्रसिद्ध बीबी का मकबरा का निर्माण औरंगाबाद में करवाया। तो औरंगाबाद कहाँ है? महाराष्ट्र में औरंगाबाद है। औरंगाबाद कहाँ है? महाराष्ट्र में औरंगाबाद का है। बीबी का मकबरा किसने बनाया था? तो बीबी का मकबरा औरंगजेब ने बनवाया था औरंगाबाद में। नेक्स्ट question है, औरंगजेब के शासनकाल में सर्वाधिक हिंदू अधिकारी नियुक्त थे। औरंगजेब के शासन पूछेगा, औरंगजेब के शासनकाल में सर्वाधिक हिंदू अधिकारी थे। मुगल काल में सर्वाधिक हिंदू अधिकारी किसके शासनकाल में थे? तो औरंगजेब के शासनकाल में।
नेक्स्ट बोलता है, इसके दर, अपने दरबार में संगीत पर पाबंदी लगा दी थी। औरंगजेब ने अपने दरबार में संगीत पर पाबंदी लगा दी थी। इसने सोलह सौ छियासी में बीजापुर तथा सोलह सौ सतासी में गोलगुन गोलकुंडा को मुगल साम्राज्य में मिलाया। सोलह सौ छियासी को बीजापुर में बीजापुर को और सोलह सौ सतासी में गोलकुंडा को अपने मुगल साम्राज्य में मिला लिया। औरंगजेब के समय सूबों की संख्या सर्वाधिक थी, बीस सूबों की संख्या थी। पूछेगा सूबों की संख्या सबसे ज़्यादा किस मुगल शासक काल में था? औरंगजेब काल में। फ्रांकोइसी फ्रांकोइस बर्नियर और औरंगजेब के चिकित्सक के रूप में जाना जाता है। औरंगजेब के चिकित्सक के रूप में किसको जाना जाता है? फ्रांकोइस बर्नियर को। औरंगजेब किस धर्म थे? सुन्नी धर्म के थे। आगे कहता है, औरंगजेब के समय हुए जाट विद्रोह का नेतृत्व राजा राम एवं गोकुला ने किया था। औरंगजेब के समय जाट विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? राजा राम और गोकुला ने किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। राजा राम और गोकुला ने किया था औरंगजेब के जाट विद्रोह का नेतृत्व। औरंगजेब बीना बजाने में दक्ष था। तो इस तरह से हम सब लोग का पूरा आज का सेशन समाप्त हो गया है। आप सब लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और ये सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप सब लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलते मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।